अस्सलाम वालेकुम। मुझसे कुछ लोग पूछ रहे हैं कि भाई जब हम STC Pay से पैसा ट्रांसफ़र करते हैं इंटरनेशनल, तो पैसा ट्रांसफ़र करने के बाद अंडर प्रोसेस क्यों रहता है, अंडर प्रोसेस का मतलब क्या हुआ, इसको हमें बता दो। तो देखिए, जैसे कि अभी देखिए कुछ मिनट ही पहले मैंने अपने बैंक में पैसा ट्रांसफ़र किया। जैसे कि देखिए मैं पैसा ट्रांसफ़र किया 4:10 पर और अभी देखिए हो रहा है 4:13, यानी कि 3 मिनट हुआ हमको पैसा ट्रांसफ़र किए हुए। लेकिन देखिए यहाँ पर जब हम तुरंत पैसा ट्रांसफ़र करते हैं ना, तो कुछ सेकंड तक या कुछ मिनट तक अंडर रिव्यू रहता है। अंडर रिव्यू होने के कुछ देर के बाद तो फिर यहाँ पर जो है अंडर प्रोसेस हो जाता है। तो देखिए जब अंडर प्रोसेस हो जाता है ना, तो अंडर प्रोसेस का मतलब ये हुआ कि आपका पैसा जो है यानी कि काम चालू है, इस पैसे पर काम चालू है, जल्द ही आपका पैसा आपके बैंक में ट्रांसफ़र हो जाएगा। जैसे कि देखिए अभी यहाँ पर अंडर प्रोसेस आ चुका है, लेकिन यहाँ जो है पैसा ट्रांसफ़र कंप्लीट होने में, जैसे कि देखिए इससे पहले जब मैं पैसा ट्रांसफ़र किया था ये वाला, तो देखिए ट्रांसफ़र कंप्लीटेड लिख करके आ रहा है, लेकिन ये जो है ट्रांसफ़र कंप्लीट होता है तकरीबन 1 घंटे में के अंदर, 1 घंटे के अंदर जो है ट्रांसफ़र कंप्लीट हो जाता है। तो 1 घंटे तक ये अंडर प्रोसेस रहता है, लेकिन अंडर प्रोसेस में पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है आपके बैंक में। जैसे कि देखिए ये मैं पैसा ट्रांसफ़र किया सऊदी का 2000 रियाल और इंडिया का बन गया 38,536 रुपये और 35 पैसे। तो देखिए अगर मैं आपको अपना बैंक ओपन करके दिखाता हूँ तो देखिए हमारे बैंक में जो है पैसा ट्रांसफ़र हो चुका होगा। जैसे कि अभी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ अपना बैंक ओपन करके। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे बैंक में देखिए पैसा आ चुका है 29 तारीख 38,536 रुपये और 35 पैसे, 38,536 रुपये 35 पैसे। और ये मैं आपको STC Pay में भी दिखाया था कि यहाँ पर भी देखिए 38,536 रुपये और 35 पैसे, यानी कि अंडर प्रोसेस में जो है आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। लेकिन अगर ये अंडर प्रोसेस यहाँ पर 2-3 दिन तक रहता है और अगर आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र नहीं हुआ तो फिर आपको कस्टमर केयर से कांटेक्ट करना होगा। तो फिर आपको इस नंबर पर कस्टमर केयर से बात करना होगा। तो और जो है ये अंडर प्रोसेस तकरीबन 1 घंटे तक रहता है। 1 घंटे के बाद या फिर 1 घंटे के अंदर इस तरीके से ट्रांसफ़र कंप्लीट लिख करके आ जाता है। अगर अंडर प्रोसेस में आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र नहीं हुआ तो जब यहाँ पर ट्रांसफ़र कंप्लीटेड लिख करके आ जाएगा फिर तो 101% आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो जैसे कि देखिए मैं आपको शुरू में ही बता दिया था कि पैसा ट्रांसफ़र करने के 1 घंटे के बाद या फिर 1 घंटे के अंदर जो अंडर प्रोसेस होता है वहाँ पर जो है ट्रांसफ़र कंप्लीट लिख करके आ जाता है। अगर अंडर प्रोसेस में पैसा ट्रांसफ़र नहीं होता है तो जब यहाँ पर ट्रांसफ़र कंप्लीट लिख करके आ जाएगा तब तो पैसा ट्रांसफ़र हो ही जाता है। और जब भी यहाँ पर ट्रांसफ़र कंप्लीट लिख करके आता है तो STC Pay की तरफ से एक मैसेज भी आपके STC Pay में आता है और यहाँ पर आपको रेड कलर में एक बिनकी भी नज़र आती है घंटी के निशान पर। तो जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको सारा डिटेल देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आपका नेम और आपने कितना पैसा ट्रांसफ़र किया, यानी कि आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो गया। इस तरीके से यहाँ पर मैसेज भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सारा सब कुछ समझ में आ गया होगा।